तो दोस्तों, ऐसी स्वादिष्ट सेहतमंद lobia masalacurry खाने के लिए अब आपको वीडियो तो एंड तक देखनी पड़ेगी। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल हंगरी वर्ड्स पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं हंगरी वर्ड्स की डिलीशियस रेसिपीज़। दोस्तों, आज की रेसिपी जैसा कि मैंने आपको बताया, lobia masalacurry. तो दोस्तों चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधे चलते हैं पॉइंट पर। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने लोबिया को रात को भिगोकर रख देना है। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, आपके पास टाइम कम है, तो आप इसको गर्म पानी में तीन से चार घंटे भी भिगो के रख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे रात को पानी में भिगो कर रख दें। सुबह उठ के उसको तीन से चार बार वॉश करें और वॉश करने के बाद अब आप उसे बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए आप इसमें पानी डालेंगे। इसमें आप ज़्यादा पानी ना डालें, आप इतना पानी उसमें डालें कि आपका लोबिया जो है पूरा इसमें डूब जाए। उसके बाद आप इसमें डालेंगे नमक दो चम्मच, उसके बाद आप हींग एक चम्मच और उसके बाद आप इसमें डालेंगे सरसों का तेल। देखिए दोस्तों, जब भी आप कोई चीज़ उबालते हो उसमें जो सरसों का तेल होता है वो आपको बस ये चीज़ प्रोवाइड करता है कि जब ये आपका उबाल आएगा इस लोबिया के पानी को, तो ये उसके कुकर के बाहर आपका पानी ना जाए। तो यहाँ पे जो आपका सरसों का तेल है ये काम करता है। इसके बाद अब आपको अपना मसाला तैयार करना है। तो सबसे पहले आप कढ़ाई लें। कढ़ाई में आप कोई भी या रिफाइंड तेल ले सकते हैं या आप देसी घी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देसी घी लिया है। उसके बाद आप इसमें डालेंगे दालचीनी, उसके बाद बे लीफ और उसके बाद जीरा, अपना कटा हुआ प्याज। अब प्याज डालने के बाद अब इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से इसको पकने दें। अब यहाँ पे दोस्तों एक स्टेप थोड़ा सा मिस हुआ है, प्लीज़ आप इसे फॉलो करना। यहाँ पे अब आपको डालना है अपना टोमेटो की प्यूरी और दो से तीन रेड चिलीज। उसके बाद डालेंगे इसमें कश्मीरी रेड चिल्ली, जो कि एक अच्छा सा एक आपको कलर देगी। ये सब करने के बाद तो दोस्तों जब ये मसाला आपका अच्छे से तैयार हो जाए, का तेल छोड़ दे, उसके बाद जो आपने बॉईल करी थी अपनी लोबिया की दाल, उसको आप इस मसाला में डालेंगे। तो जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इस तरीके से आप उसको धीरे-धीरे करके इस मसाला में डालेंगे और फिर आप इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
इस टाइम पे आप अपने गैस को लो पे कर लें ताकि जो आपका मसाला है वो जल ना जाए। अब इसके बाद आप इसमें डालेंगे पानी। तो जो पानी की मात्रा है उसको आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं कि आपको जो दाल है वो कितनी रिच चाहिए। अगर आपको गाढ़ी दाल चाहिए होगी तो आप पानी कम डाल लें, अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप उसमें पानी उस हिसाब से डाल सकते हैं। और यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि यहाँ पे आप पानी जो है वो गर्म पानी डाल, उसके बाद आप डालेंगे इसमें गरम मसाला और फिर आप इसमें डालेंगे गार्निश करने के लिए हरा धनिया। तो आप हरा धनिया को छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे और उसको आप इसके ऊपर फैला देंगे। उसके बाद आप इसे अच्छे से मिला लें ताकि इस धनिया की जो खुशबू है वो पूरी सब्जी में फैल जाए। अब इसके बाद है सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट जो कि इस दाल को सबसे अलग और डिफरेंट बनाता है। अब ऐसा करने के बाद अब आपको एक साइड में पैन लेना है और उस पैन में आपको बटर लेना है। पहले आप उस बटर को मेल्ट कर लें और मेल्ट होने के बाद अब आप उसमें डालेंगे जीरा। जीरे को आप इसमें अच्छे से भून लें। उसके बाद आप इसमें डालेंगे लहसुन के छोटे-छोटे पीसेस काट के और लहसुन के बाद आप इसमें प्याज की छोटी-छोटी स्लाइसेस काट के डालेंगे। ध्यान रखिए ये इसमें जो प्याज की आप कटिंग करेंगे वो उसमें स्लाइसेस ही होनी चाहिए ताकि जिससे ये देखने में और सुंदर लगेगी। तो जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, मैंने इसमें छोटी-छोटी स्लाइसेस डाली है प्याज की और साथ में मैंने डाली है हरी मिर्च और उसको भी बीच में काट। दो से मैं तीन मिनट अच्छे से भूनने के बाद अब इस मसाले को आप अपनी दाल में ऐसे मिक्स कर लेंगे। तो जैसे आप देख पा रहे हैं, मैंने अपने मसाले को इस पैन में से डायरेक्ट ही इस दाल के ऊपर धीरे-धीरे करके डाल दिया है। अब अब दोस्तों इस दाल का जो स्वाद है, इस जो आपको मैंने एंड में टेक्निक बताई, इसके बाद जो इसका स्वाद आया होगा आप खाते ही रह जाओगे। तो मैं इसमें फिर से धनिया डाल रहा हूँ ताकि ये और इसको देखने में ये सुंदर बनाए। तो दोस्तों एक बार आप इसे ट्राई करिए और घर में खाइए। आपने पहले कभी ऐसी लोबिया दाल नहीं खाई होगी। इसका जो स्वाद है बहुत ही डिफरेंट, बहुत ही लाजवाब आएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये मेरा एफर्ट पसंद आया हो, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। Thank you so much.